हेलो नमस्कार, जय हिंद मेरे देश के भावी फौजियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी नौजवान बहुत ही अच्छे होंगे और अपने एग्जाम, अपने ट्रेड की बहुत ही अच्छी आप तैयारी कर रहे होंगे। एग्जाम तक इसी जोश, जुनून, जज्बे के साथ आपको पढ़ाई करना है। किसी ने क्या खूब कहा है कि कामयाबी मुझे मिले या ना मिले ये अलग बात है, कामयाबी मुझे मिले या ना मिले ये अलग बात है, पर मैं मेहनत ही ना करूं ये गलत बात है। ध्यान रखना, जिंदगी में आप कितनी भी बार हारे हैं ये कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि आप जीतने के लिए पैदा हुए हैं। आपका जो सपना है फौज के अंदर जाने का, ये जरूर पूरा होगा, यही हम ईश्वर से कामना करते हैं। बस एग्जाम तक आपको इसी एनर्जी के साथ आपको पढ़ाई करना है, फालतू अफवाहों पे आपको ध्यान नहीं देना है। एग्जाम बहुत सारे नौजवान मैसेज करते हैं, कॉल करते हैं कि गुरुजी हमारी भर्ती क्या रद्द हो जाएगी, हमारा एग्जाम रद्द होगा, हमें वापस रनिंग करना होगा। तो ऐसी सूचना फौज वालों ने अभी नहीं दी है, इसलिए आपको किसी के भ्रम में नहीं पड़ना है कि गुरुजी एग्जाम है ये नहीं होगा, हमारी भर्ती कैंसिल होगी। आपका एग्जाम भी होगा, आपको फौज की वर्दी भी मिलेगी, बस आप मेहनत कीजिए जोश जुनून के साथ। पिछली बार कोविड आया था, सात महीने के बाद एक नवंबर को पेपर लगा था, आप सभी को पता है। ये पेपर भी जरूर लगेगा। अभी फौज वालों ने ये नहीं कहा है कि आपका रिटर्न रद्द होगा और आपकी रैली दोबारा होगी, ऐसा कहीं नहीं लिखा है, इसलिए आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। आपको रात और दिन मेहनत करना है, आपकी रैली भी आएगी, आपका एग्जाम भी होगा। क्लियर है? आज का टेस्ट पेपर आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। टॉप तीस पिछले फौज के पेपर में पूछे गए प्रश्नों के बारे में हम डिस्कस करेंगे, सामान्य ज्ञान और विज्ञान। क्लियर है? थोड़े लेवल के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, इसके अंदर साइंस के क्वेश्चन है वो अच्छे लेवल के क्वेश्चन से इंक्लूड किया है। पच्चीस प्लस का आपको बिल्कुल सही जवाब देना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के बेहतरीन सेशन की। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन कहता है, प्रधानमंत्री कैसे बनाया जाता है? निर्वाचन के द्वारा, मनोनयन के द्वारा, नियुक्ति के द्वारा, भर्ती के द्वारा। ये बताइए प्रधानमंत्री कैसे बनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे, नियुक्ति के द्वारा बिल्कुल राइट बता रहे हैं। प्रधानमंत्री को संसदीय आम चुनाव के परिणाम के आधार पर भारत का राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है, ये आप सभी को ध्यान है। और जो भारत का प्रधानमंत्री है ये लोकसभा का बहुमत दल नेता भी होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस। टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? बिल्कुल शाबाश, ऑप्शन सी जो नौजवान बता रहे हैं शनि, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांडिचेरी में किसके उपनिवेश थे? अंग्रेजों के, पुर्तगाली, डच, फ्रांसीसी। ये बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पांडिचेरी में किसके उपनिवेश थे? ऑप्शन इसका डी जो नौजवान बता रहे हैं फ्रांसीसी, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुलंद दरवाजा निम्न में से किस इमारत से संबंधित है? ताजमहल, लाल किला, फतेहपुर सीकरी, सिकंदरा। बुलंद दरवाजा किस इमारत से संबंधित है? शाबाश, ऑप्शन सी जो नौजवान बता रहे हैं फतेहपुर सीकरी, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, भारत व श्रीलंका के बीच स्थित जल को क्या कहते हैं? पाक जल डमरू मध्य, Gulf of Ends, Cook Strait, Thomas Strait. Bharat व श्रीलंका के बीच स्थित जल को क्या कहते हैं? गुरुजी पाक जल डमरू मध्य कहते हैं। ऑप्शन इसका ए राइट होगा। शाबाश। नेक्स्ट है, भारत का मानक समय रेखा किस शहर से होकर गुजरता है? जयपुर, कोलकाता, अहमदाबाद, इलाहाबाद। ये बताएंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। शाबाश, इसका राइट आंसर होगा इलाहाबाद। ऑप्शन डी जो नौजवान बता रहे हैं बिल्कुल राइट बता रहे हैं, आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। नेक्स्ट है, गोलकुंडा कहां अवस्थित है? Bijapur, Hyderabad, Mysore, Chennai. Very important question है और जीडी ट्रेडमैन वालों को ये क्वेश्चन हम देंगे एच डब्ल्यू के लिए। क्लियर है? देखते हैं आपकी तैयारी कैसी चल रही है। डिमोटिवेट किसी भी नौजवान को नहीं होना है, ये आपको ध्यान रखना है। एग्जाम आपका होगा, सिलेक्शन भी आपका होगा। हम आपको इतना ही कहना चाहेंगे कि जो लोग अपनी तुलना दूसरे व्यक्तियों से करते हैं, जो लोग अपनी तुलना दूसरे व्यक्तियों से करते हैं, उन्हें याद रखना चाहिए कि सूर्य और चंद्रमा अपने अपने समय पर चमकते हैं। जिस दिन फौज का रिजल्ट डिक्लेयर होगा उस दिन मेरिट सूची में नाम आपका सबसे ऊपर होगा। यह हम आपको दावे के साथ कहते हैं। बस एग्जाम तक आपको टिके रहना है निरंतर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में दास वंश की स्थापना किसने की? गयासुद्दीन, कुतुबुद्दीन, इल्तुतमिश, मोहम्मद गौरी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। भारत में दास वंश की स्थापना किसने की, ये आपको बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शाबाश, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, जो नौजवान बता रहे हैं कुतुबुद्दीन ऐबक, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, राज्यपाल का कार्यकाल होता है पांच वर्ष का, अनिश्चित काल, तीन वर्ष का, छह वर्ष का। सभी नौजवान बताएंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बिल्कुल पांच वर्ष का होता है, ऑप्शन इसका ए जो नौजवान बता रहे हैं बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, डेविस कप किस खेल से संबंध है? लॉन टेनिस, बैडमिंटन, शतरंज, टेबल टेनिस। डेविस कप का संबंध आपको बताना है। ऑप्शन इसका ए जो नौजवान बता रहे हैं लॉन टेनिस, बिल्कुल राइट बता रहे, शाबाश। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, झारखंड की राजधानी कौन सी है? रायपुर, रांची, टाटानगर, भागलपुर। झारखंड की राजधानी आपको बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शाबाश, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी जो नौजवान बता रहे हैं रांची, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, बेटन कप किस खेल से संबंध रखता है? Table tennis, hockey, football, cricket. Beighton cup किस खेल से संबंध रखता है यह आपको बताना है। शाबाश, ऑप्शन बी इसका राइट होगा, हॉकी जो नौजवान बता रहे हैं बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, चीन की मुद्रा क्या है? रियाल, युआन, क्यात, येन। चीन की मुद्रा आपको बताना है। फौज के अंदर पिछले पेपर ही पूछे जाते हैं, आपको एग्जाम में युआन ही देखने को मिलेगा। क्लियर है, युआन या रेनमिनबी, इन दोनों में से आपको मिलेगा। ज्यादातर युआन पूछा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट है, प्रथम राष्ट्रमंडल खेल कहां आयोजित हुए थे? Hamilton, Sydney, Melbourne, London. प्रथम राष्ट्रमंडल खेल कहां आयोजित हुए थे? बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जो नौजवान बता रहे हैं हैमिल्टन, बिल्कुल राइट बता रहे हैं, शाबाश। नेक्स्ट है, किस मुगल सम्राट ने सर्वप्रथम मराठों को उमर वर्ग में सम्मिलित किया गया? औरंगजेब, शाहजहां, जहांगीर, बहादुर शाह प्रथम। ये बताएंगे आप सभी, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जहांगीर इसका राइट आंसर होगा। जिस सोल्जर को नहीं पता है नोट कर लेना।
नेक्स्ट पार्ट बी में हम 15 क्वेश्चनों बहुत ही इंपॉर्टेंट जीएस के क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन जितने भी सोल्जर हमें सुन पा रहे हैं उतने लाइक नहीं है, बेक आकर सेशन को लाइक कीजिए। और आजकल नौजवान भी बहुत कम पढ़ाई करने आते हैं। असली नौजवान आप हैं जो निरंतर आप पढ़ाई करने आते हैं, क्योंकि आपकी रगों में खुद नहीं जुनून दौड़ना है। बस हम आपको इतना ही कहना चाहेंगे कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक हार के यूं ना बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। मंजिल देर से सही लेकिन मिलेगी जरूर, ये आपको ध्यान रखना है। भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं। सिलेक्शन आपका डेफिनेट होगा। सामान्यतः वायरस निम्न को छोड़कर समस्त पौधों को संक्रमित करता है। ऑप्शन इसका बी राइट होगा, मज्जा। क्लियर है? ऐसे क्वेश्चंस आपको नहीं आते हैं, इसीलिए हम आपको बार-बार कहते हैं कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ही जरूरी है। अगर अभी आपकी साइंस वीक है तो आपको टाइम मिला है। Army Study application में आप जी के, जी एस या टोटल जीडी या ट्रेडमैन जो भी आपका ट्रेड है कोर्स आप परचेज कर सकते हैं। आपको एग्जाम तक पढ़ाया जाएगा, कोई आपकी दोबारा फीस नहीं ली जाएगी। पांच सौ रुपए में, पांच सौ चार सौ रुपए में पिछले आठ महीनों से हम नौजवानों को उसी फीस में पढ़ा रहे हैं, आप देख सकते हैं। Army Study में सिर्फ एक बार फीस लगती है, उसके बाद एग्जाम तक फीस नहीं लगती। चाहे एग्जाम आपका दो महीने में हो, चाहे चार महीने में हो, चाहे छह महीने में हो। क्लियर है? इसलिए तैयार रहिए जोश जुनून के साथ ही। जो सब्जेक्ट वीक है उसे मजबूत कीजिए। पेपर के अंदर पचास के पचास ठोक के आना है महाकाल का नाम लेके। नेक्स्ट है, किस पदार्थ का वह केंद्र जहां उसका संपूर्ण भार प्रभावी होता है कहलाता है? दोलन के अंदर, निलंबन के अंदर, द्रव्यमान के अंदर, गुरुत्व के अंदर। क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन 28 मार्च को जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछे गए थे। इसका राइट आंसर बताइए। शाबाश, ऑप्शन डी राइट होगा, गुरुत्व के अंदर। नेक्स्ट है, तार खींचने योग्य सबसे नमनीय धातु है? सोना, चांदी, लोहा, एल्यूमिनियम। तार खींचने योग्य सबसे नमनीय धातु है सोना। ऑप्शन इसका ए जो नौजवान बता रहे हैं बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, वायु में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली gas oxygen, carbon dioxide, nitrogen, hydrogen. वायु में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस आपको बताना है।
ऑप्शन सी जो नौजवान बता रहे हैं नाइट्रोजन, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, निम्न माध्य में ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है, निर्वात गैस, द्रव, ठोस धातु। ध्वनि का वेग है ये सबसे अधिक किसमें होता है? ठोस धातुओं में होता है, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट है, मलेरिया से ग्रसित व्यक्ति के रक्त में किस रक्त कणिका की कमी हो जाती है? प्लेटलेट्स, श्वेत रक्त कणिकाएं, लाल रक्त कणिकाएं, रक्त प्लाज्मा। ये आपको बताना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं लाल रक्त कणिकाएं, बिल्कुल राइट बता रहे हैं, ऑप्शन इसका सी राइट होगा। नेक्स्ट है, विद्युत बैटरी का आविष्कार किसने किया? वोल्टा, देवी, फेराडे, न्यूटन। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, सभी नौजवान बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। क्लियर है? शाबाश, ऑप्शन ए जो नौजवान बता रहे हैं वोल्टा, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त को जमाने में कौन सा प्रोटीन उपयोग में आता है? है ऑप्शन है ये आपके सामने है, सभी नौजवान बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। क्लियर है? बिल्कुल शाबाश, इसका जो राइट आंसर होगा जो नौजवान बता रहे हैं ऑप्शन ए फाइब्रोनोजिन, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, लाल रुधिर कणिकाओं का उत्पादन निम्न में से किसके द्वारा होता है? यकृत, हार्मोन, अस्थिमज्जा, हृदय। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। इसका राइट आंसर होगा अस्थिमज्जा, ऑप्शन सी जो नौजवान बता रहे हैं बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, शरीर का सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है जांघ में, जबड़े में, भुजा में, गर्दन में। ये बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बिल्कुल शाबाश, जबड़े की होती है मैंडिबल सर्वाधिक प्रबल अस्थि, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसका अपवर्तनांक सर्वाधिक है? पानी, कांच, हीरा, तारपीन का तेल। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। शाबाश, आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। हीरा ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, शीतलन विधि जो स्कूटर में प्रयोग की जाती है, जल शीतलन, वायु शीतलन, द्रव शीतलन, जल और वायु दोनों शीतलन। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन इसका जो नौजवान बी बता रहे हैं वायु शीतलन, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, यौगिक जल में सबसे कम विलेय है फिनोल, बेंजीन, एथेनॉल, बेंजोइक।
ये टेक्निकल वालों को बताना है, देखते हैं आपकी तैयारी कैसी है टेक्निकल और नर्सिंग वालों को। नेक्स्ट है, विद्युत बल्ब का फिलामेंट बना होता है टंगस्टन, ग्रेफाइट, नाइक्रोम का, ये बताए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, शाबाश। विद्युत बल्ब का फिलामेंट आपको बताना है, टंगस्टन ऑप्शन इसका भी बिल्कुल राइट होगा, शाबाश। सभी नौजवान ईमानदारी से बताएंगे आप 30 में से कितने क्वेश्चन राइट कर पाते हैं। 25 प्लस का है, ये आपको बिल्कुल राइट जवाब देना था। मैं उम्मीद करता हूं आज का टेस्ट पेपर आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और आप सभी से यही निवेदन करते हैं कि आपको डिमोटिवेट नहीं होना है, एग्जाम तक रेगुलर पढ़ाई करना है और मजबूत तैयारी कीजिए। पेपर आपका होगा, जरूर होगा, देर से होगा लेकिन पेपर होगा, क्लियर है। और ये आपके लिए मौका है, ये गोल्डन चांस है, बहुत ही अच्छी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। यूं मान के चलिए लगभग सभी नौजवानों का सिलेक्शन इसी भर्ती के अंदर होगा, इसलिए आपको हिम्मत नहीं हारना है, बस जोश जुनून के साथ पढ़ाई करना है, क्लियर है। तो मिलते हैं आपको कल एक बेहतरीन सेशन के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।